आप लोग कैसे हो बढ़िया, आप बढ़िया तो सब बढ़िया आज हम लोग जो है ने, very very much important objective question करेंगे तो आज जितना भी हम objective question बतलाएंगे न बाबू इनका answer जो है ने, पूरी मंदारी से complete कर लेना क्योंकि 2022 के लिए ये सारे objective question important है इन सारे objective question का answer आप complete करके exam देने जाओगे ठीक है, देखे question आपके सामने है कौन विद्दूत का सर्वत्तम सूचालक है option आपके सामने है कौन copper है, या ag है, या aluminium है, या iron है कौन विद्दूत का सर्वत्तम सूचालक है तो सबको पता है, इनका right answer क्या हो जाएगा, ag, ठीक है यानि b हो जाएगा इनका right answer, ठीक, चलिए question important है, इनको complete कर लेना देखे अगला question आपके सामने है सुचालक किस परकार की रहसानिक अभिक्रिया है तो सबको पता है, उपचयन इनका right answer क्या हो जाएगा, उपचयन चलिए, अगला question देखिए पीतल है, धातू है कि ओधातू है, कि मिस्रधातू है कि उपधातू है, तो सबको पता है यह पीतल जो है, न आपका धातू है, न ओधातू है, न उपधातू यह आपका मिस्रधातू है यह पीतल मिस्रधातू है इनका right answer C हो जाएगा अगला question देखिए, निम्नांकित में कौन उपधातू है, यह इन चारों में से आपको बतलाना है कौन उपधातू है आरेन तो उपधातू है, नहीं कौपर भी नहीं है, निकेल भी नहीं है, यानि आपका S B यानि यह D जो है नहीं, बिल्कुल right answer है, यह B आपका जो है क्या है, उपधातू है चलिए आगला question देखिए, सरलतम hydrocarbon है, तो सबको पता है, सरलतम hydrocarbon जो है न भगवा, वो आपका methane होता है, आज जितने भी objective question करा रहे हैं 2022 के लिए important है तो जितने भी 10 के विद्ध्यारती है उन सभी विद्ध्यारतियों से request हबब हुआ, आज का video अंत तक देखोगे, इन सारे question का answer जरूर complete कर लेना चलिए अगला question देखिए, कारबन क्या है, ठीक है तो सबको पता है, कारबन जो है silicon क्या है, उबधातू है, सबको मालूम है, silicon क्या है, उबधातू चलिए, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है गुल्कोज का आणविक सुत्रे क्या होता है, तो C6 से H12O6 होता है, इनका right answer क्या हो जाएगा, A हो जाएगा, ठीक तो जिदने भी question करा रहे है, सारा important question है, ठीक है, मजाक में नहीं लोगे, वीडियो को अन्त तक देखोगे, इन सारी question का answer जरूर कंप्लीट करोगे global warming के लिए उत्तरदाई gas कोन है, तो सबको मालूम है CO2, यानि carbon dioxide, यानि इनका answer C हो जाएगा, चलिए अगला question देख लिए, question है, C-H-O अभिक्रियासील मुलग को कहते हैं, क्या कहते हो, रे, LD height कहते हो, ने, आप लोग को तो मालूम है, इसको क्या कहते हैं, LD height कहते हैं, तो इसका right answer क्या हो जाएगा, A हो जाएगा, चूना जल का राशानिक सुत्रे है, तो तुम लोग जान भी ने करते हो, रे, चूना जलका रशानिक सुतरे क्या होता है न basते हो तुम लोग को तो मालूम है CAOS पे HAL2 होता है semaine है लेखिएम हेडरावसाइंड को हम लोग क्या बोलते है चुना जलके भी नाम से इनको जानते है उदासिर फिलियं का pH मान होता है तो किसको ने पता है बच्चा बच्चा को पता है, साथ होता है, क्या होता है, सेवन होता है, उद्धा सिर्मिलियन का पी एच मान कितना होता है, साते न होता है, तो तुमनों तो जानवे करते हो किन का एंसर साथ होता है, तो याद रखना साथ, क्रायो लाइट एस के है, किस का है, क्रायो लाइट एस के जो है किसका है तो याद रखना अलुमिनियम का है ठीक तो इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा सी ठीक चलिया अब आगे हम लोग देखते हैं लोग कितना एजी कोस्टन है इंपोर्टन कोस्टन एजी नहीं समझगा इंपोर्टन कोस्टन है ठीक तो एस्ट्व एस फूर होता है न इनका तो बी हो जायगा इनका राइट एंसर कर्बॉक्सिलिक अमल समभूं कौन है तो सब कोई जानते हो सी डवलम एच को ही न आप हो रहा है तो राइट एंसर यह हो जाएगा है ठीक इस अभी क्रिया को देख लीजिये । दिमाग में दोडया लिजिये थे के सीव में ऑक्सिजियन जूरी या थो तो C U का ऑक्सिक्रन हो गया, तो C U का ऑक्सिक्रन यानि कोफ़ का ऑक्सिक्रन हुआ है, ठीक है, चलिए, एलकीन का समाने सुत्रन निमलिकित में कौन है, कौन ने जानता है, सब कोई जानता है, बच्चा बच्चा जानता है, एलकीन का बोला है, एलकीन का बोला है, एलकीन का तो परमानुओं के बीच कितने आबंद बनते हैं, तो तीर बनता है, त्री आबंद हो जाएगा, ठीक, आधुनिक आवर्तसार्नी के उधागर अस्तम निमलिखित में से कहालाते हैं, क्या कहलाते हैं, उधागर अस्तम, आधुनिक आवर्तसार्नी के उधागर अस्तम तो बात बन होता है ठीक है चलिए अगरा कोस्वन देख लिजिए कलोरीन के परमानु के बहत्यम कक्षा में अलेक्ट्रोनों की सख्या कितनी होती है किसको ने बालू में साथ होती है दो आठ सेवन होता है नहीं तो बहारी कख्छा नी बहुत्यम कख्छा में एंसर सेवन हो जाएगा ठीक चलिए आगे देखते हैं उन्हों यह भी कोशन होगा इंपोर्टेंट है ठीक सब कोशन इंपोर्टेंट है जितना अब्जेक्टिव कोशन बतला रहे हैं सब और नहीं होगा है कभ दो हजार बाइस के जो बोड एकस्जाम होने वाला है तो ठीक है तो कर लेना चल देखो धूरा का रसाइनिक सुतर क्या एकने जामता है एकने जानता है संगलिकरेंगा बच्चा-बच्चा जांता एकने दिए किसी कोस में एलेक्टोनों की अधिक्तम संख्या होती है तो 2NA2 होता है हमारे सरीर किस pH पारस के बीच कारिय करता है तो answer क्या हो जाएगा 7.0 से 7.8 के बीच क्या करता है कारिय करता है चल अब अगला कोस्टन देखते हैं अगला कोस्टन है पोटेसियम का परमानु संख्या है उनीस होता है ना पोटेसियम का परमानु संख्या ठीक है तो पोटेसियम का आप लोग जानते हो परमानु संख्या कितना होता है नीस चलिए फर्मिक अमल का IKC नाम है तो के ने जानता है फर्मिक अमल का IKC नाम मेतोनों ही कमले हो जागा, एह हो जागा, एंसर चलिए, इथाइल एलकोहल का अनुसुत्र है, यह हो किया ने जानता? सब बे जानता, C2H5OH हो जागा, C2H5 इथाइल, OS, एलकोहल एलकाइन कौन है? एलकाइन पूछ रहा है, खित है, एलकाइन आपको बतलाना है, कौन है? तो L किन थुड़ी बोल रहा है, L कौन है? तो L काइन तो बते ये दोगे, C2H2 हो जाएगा चीनी का रसानिक सुत्र है, तो चीनी का पुछायना रसानिक सुत्र है तो क्या हो जाएगा? C बारे H22, OE11 हो जाएगा सब कर लो केमेश्ट्री में यहां से बाहर नहीं आएगा आपका बोड एक्जाम में सिल्वर कुल राइट जिसका फर्मूला एजी सील होता है इसका रंग कुछ रहा तो हरा होता है ठीक है कोसन कितना एजी सब है ठीक बेकिंग पॉर्टर का अनुसुत्र है एन ए एस सियो थी होता है असुद्ध सोना का अभियक्त 24 के रेट नहीं हो जाएगा ठीक है तो तुम लोग तो अच्छे बत्चे हो तुम लोग तो सब जानते हो एंसर इथैन में कितने सहसनी हो जग आबंद होते है लोग साथ होता है किसका समान ने सुत्र है के ने जानता है यानि इसका राइट एंसर सी हो जाएगा चलिए अगला कुस्ष्ण अब देख लिजी आप लोग अगला कुस्ष्ण है आधरी गावर्त सार्णी में समुओ की संक्या अठार है सुद्ध जल का पीच मान कितना होता है सा और उसके ब अगला कुस्ष्ण है अगला कुस्ष्ण है देख लिजीए अपका समिकरन दिया हुआ है आप बोल रहा है का सन्योजन अभिक्रिया है या वियोजन है या दुविस्थापन यह नहीं है तो याद रखना यह दुविस्थापन अभिक्रिया ठीक बॉक्साइट किस धातू का महत्तपुर्ने अलुमिनियम का है ठीक है किस रसानी क्योगी को गर्म करने पर इसी ठीक अमने वना का आपक्ए सी नाम किये नहीं जानता है एथालोगी का मने हो जाएगा ठीक है तो चलिए एंगला पूस्म देखिए सबसे कठोर ततब कौण है लोग हीरा है आवर्थसानि में कितने वर्ग होता है वर्ग कुछा है तो 18 होता अ तो 18 हो जाएगा ठीक है तो D हो जाएगा अकरिय ततब कौण है इसमें तो कारवन और ये सोना है डोन तो है ये हिलिया हो तो आज इतना objective question कराएं नहीं होगा इन सारे objective question करके जाना ठीक और मिस्चित रुप से आपका exam बहुत बढ़ी है जाने वाला है आज का class आपको कैसा लगा अच्छा लगा हो तो like, share, comment ज़रूट करना जो चैनल को subscribe नहीं किये हो उन सभी बच्चों से थोड़ा सा जो है रहा है वावलों छोटा सा रिक्वेश्ट है कि चैनल को subscribe कर लेना आथके class यहीं से सुवापते करते हैं धन्ना